आयाँ जानूमर्म के बारे बात करते हैं, इसको थ्रेडित कैसे किया जाता है और इससे क्या लाप मिलते हैं? तो जानूमर्म जो है यह नी-related मर्मा है इसका मतलब जितने भी नी-related problems हैं जैसे कि कभी osteoarthritic changes हो जाते हैं नी में या फिर नी-Bena होता है तो कोई भी knee related problem है इसमें जानुमर्म का बहुत अच्छा उप्योग किया जा सकता है तो यह देखते हैं जानुमर्म को उत्प्रेरित याने की stimulate कैसे किया जाता है तो अपने हतेली के उभरेवे हिस्से को अगर आप यह देख पा रहे हैं उभरेवे हिस्से को दोनों साइड और आपकी चारों फिंगर पैर के पीछे आएंगे और इस तरह से हम इसको एक साथ दबा के stimulate करते हैं तो जानुमर्म पीछे की तरफ से पैर की तरफ से यह कुछ इस तरह से दिखाई देता है तो आप देखेंगे कि यह उंगलियां पैरों के बीचो बीच नहीं जाके साइड में हैं तो इसको ऐसे प्रेस करना है पीछे की तरफ आप ध्यान से देख पाएंगे तो इस तरह से दबाया जा रहा है तो एक चीज का ध्यान रखिएगा कि बहुत जादा इसमें प्रेशर नहीं डालना है और दूसरी चीज जो पुरुष है वो दाहिन पैर से शुरू करके फिर बाये पैर की तरफ आए और जो महिला हैं वो बाये पैर से शुरू करके दाहिने पैर की तरफ आए